हाई प्रेंट्स, आम सबका पेवरेट होता है, अब बड़े और छोटे सब लोग उसे पसंद करते हैं, उसमें विटामिक्स ए और उसमें बहुत ज्यादा होते हैं, अब उसमें कैलरीज भी बहुत ज्यादा होती है, अगर हम एक क्लास मैंगो जूस पी ले तो उसमें हंड्रेट कैलरीज होती है, इससे हमें एनरजी पूलती है, आज मैं आपको मैंगो की तीन रेसिपी दिखाने वाली हूँ, सबसे पहले मैंगो जूस, मैंगो मिल्क शेक और मैंगो लसी, चलो तो फिर हम शुगवात करते हैं मैं रेसिपी बनाने के लिए, मैंने तीन आम लिये थे, उसे थंदे पानी में आधावंटा तक रिका है क्योंकि इसमें जादा हीट होती है, और वो कम हो जाती है, बाद में हमें तकलिफ नहीं होते हैं, इसलिए हमें इसे फ़ money में रखना चाहिए सबसे पहले हमें आम को काटना है और इसका चिलका निकलना है आप देख सकते हो इसका चिलका आसानी से निकल जाता है अ को आप देख गजैं आसानी से देख जाता है कि आप देख सकते हैं आप इसके छोटी-छोटी पीसी समय करना है कि आप कि आप कि आप कि कि आप कि आप कि आप कि आप कि आप चाहे तो इसको इस तरह भी इसको काड़ सकते हों इसके पीसे ऐसे आप काड़ सकते हूं कि आप है कि आप है कि छोटे छोटे स्लाइस हो जाएंगे आप इस तरह मैंने आम के छोटे छोटे पीसेस किये है कि मैंगो जूस बनाने के लिए मैंगो के तुकड़े कि शककर कर ईक लास पानी चोटे पीसेस और आईस क्यूब अब हम जूस बनाते हैं सबसे पहले देंगे आम के तुकड़े उसमें डाले हैं दो चंब स्थ आ आप अपने हिसाब से स्वाधा लुशा आप डाल सकते हैं उसमें डालूंगी पाहिए अपने शसाब से ठाले हैं आपको पतला चाहिए तो ज्यादा ताले ज़्यादा जिद्याओ और उसमेगा लोगी आइस के तुड़े अवाव आप देख सकते हो हमारा मैंगो जूस रेड़ी है अब इसे हम मैंगो के पिछ डालेंगे ब्यूटिफुल हमारा जूस रेड़ी है सेकेंड हम बनाने वाले हैं मैंगो मिल्शेक इसके लिए मैंने एक पाउल मैंगो पिसेश तीन सो एमेल दूद लिया है शक्कर पदाम के पिसेश काजू के पिसेश और आइस क्यूब अब हम बनाने वाले हैं मैंगो मिल्शेक सबसे पहले मैंगो के पिसे डाले इसमें तीन चम्माश शक्कर यह भी आप आपने साधा मिसाज आप ले सकते हैं क्योंकि आम बहुत मीटा होता है कि उसमें डालूंगी कि दूद्ध हाईस के तुकड़े केट घप सकते हैं चल खु accelerate क्यों मिल्ण मिल्ण कि उस निसे प्यां के अवाण क्यूल कि अवाद कि बंख सूपर हमारा माइंगो मिल से क्रेड़ी है वाउ इसका कलर कितना अच्छा लग रहा है इस पर हम थोड़ा पिस्ता डालेंगे थोड़ा काजू डालेंगे ब्यूटिफूल मैंगो लसी इसके लिए मैंगो के पिस्स लिए थोड़ा दूत दही चेरी बदाम काजू इस्ता और टूटी पूटे बैंगो लसी के लिए आम के पिस्स लिए एक कप दही थोड़ा दूत दूत किन कमा शपकर अब इसमें आई क्यूब राएते हैं क्यूब लुब लाएते हैं अभब इसमेर आप देख सकते हो हमारी बैंगोल बसी रेड़ी है बोद बड़िया आप देख सकते हो बसी रेड़ी हो चुकी है वाउ बेरी नाइस इस पर हम डालेंगे गागनिश के लिए काजु के तुकड़े पिस्ता बताम कुछ टूटी फूटी के तुकड़े पियोटिफूल हमारी मैंगोल लसी रेड़ी है यूमी आप देख सकते हो हम लोग नहीं मैंगो जूस मैंगो मिल शेक और मैंगो लसी तीनों भी आम के रेसिपी बनाई हैं बहुत प्यारी लग रही हैं अगर आपके घर में कोई मैमान आते है तो आप ज़रूर आप ऐसे रेसिपी बना के उनके पिलाएगें बहुत खुश हो जाएंगे और आप भी यह बना के इंजाए कीजिए यह दिखने में जितनी प्यारी है उतनी ही पीने के लिए बहुत ही सौदिश्ट है अगर आपको मेरे रेसे के अच्छी लगी हो तो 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 आप लाइक कर्मेंच और मेरे चैनल को आप सब्स्ट्राइस कीजिए आप भी जब ट्राय कीजिए यह जब ट्राय कीजिए